पूर्व केंद्रीय मंत्री Sushma Swaraj अब हमारे बीच नहीं हैं। पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता पंडित keshrinath Tripathi ने भी उनके निधन पर गहरा अफसोस जताया है। वो उन्हें किस तरह से याद कर रहे हैं, इस बारे में खुद उन्हीं से बात करते हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे?
पूर्व विदेश मंत्री Sushma Swaraj जी के निधन से देश को तो बहुत बड़ी क्षति हुई है। मेरा उनसे बहुत पुराना परिचय था और उनके इस आकस्मिक निधन से मुझे भी बहुत आघात पहुंचा है। मैं ये कह सकता हूं कि उन्होंने मुझे सदैव बड़े भाई का सम्मान दिया और जहां भी आवश्यकता पड़ी उन्होंने मुझे याद किया। विश्व हिंदी सम्मेलन भोपाल और विश्व हिंदी सम्मेलन मॉरिशस में उन्होंने मुझे महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाने के लिए दायित्व दिया था और उनके संतुष्टि के अनुसार मैंने उन भूमिकाओं का निर्वाह किया। वह सबसे बड़ी बात उनमें यह थी कि वह एक इंसान थी, अच्छी इंसान थी, एक कुशल राजनीतिज्ञ थी, पैनी राजनीतिक दृष्टि उनमें थी और भारत सरकार का पक्ष विदेश के मंचों पर भी बहुत प्रभावी ढंग से वो प्रस्तुत करती थी। यूनाइटेड नेशंस में उनका भाषण आज भी सबको याद है कि किस तरह से उन्होंने भारत का पक्ष यूनाइटेड नेशंस में, संयुक्त राष्ट्र संघ में रखा था। इसके अलावा संसद के अंदर दोनों सदनों में उनके भाषण को आज भी लोग याद करते हैं। जब जब ज़रूरत पड़ी तब तक उन्होंने जम करके सर, सरकार का पक्ष प्रस्तुत किया जनता के सामने। उनके निधन से वास्तव में देश को एक अपूरणीय क्षति हुई है।
सर, पूरा देश दुखी है उनके उससे। आपका तो व्यक्तिगत उनसे बहुत संपर्क रहा है, आपके लिए व्यक्तिगत कितनी पीड़ा की बात है?
व्यक्तिगत मेरा उनसे बहुत अच्छा संपर्क था और निश्चित रूप से व्यक्तिगत रूप से मैं बहुत दुखी हूँ, क्योंकि मैंने उनको एक छोटी बहन के रूप में देखा और उन्होंने मुझे बड़े भाई का सम्मान दिया। लेकिन छोटी बहन और बड़ी भाई हो की बात नहीं थी, बात यह थी कि हम लोग राजनीति में एक दूसरे के साथी थे और मैं उनको परामर्श कभी कभी देता था, कभी कभी वो मुझे भी परामर्श दिया करती थी। इस प्रकार से हम दोनों एक दूसरे के बहुत ही एक प्रकार से राजनीतिक सहयोगी भी थे।
तो पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल पंडित keshrinath Tripathi का कहना है कि सुषमा जी के निधन से उनको गहरा अफसोस हुआ है और ये उनके लिए एक व्यक्तिगत क्षति भी है। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, प्रयागराज।